Try not to be scared. You make mistakes when you're afraid.
Thought you stopped smoking.
Figured it wouldn't kill me.
है तो इस वीडियो का फर्स्ट पार्ट भी आप जरूर देखिएगा। John Wick style great action वाली 10 शानदार मूवीज के लिए वीडियो के एंड तक बने रहिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का ये इंटरेस्टिंग वीडियो। नंबर 10 पर है ब्लू रुइन। ये 2013 में आई एक थ्रिलर फिल्म है जो हमें एक असैसिनेशन की स्टोरी दिखाती है, लेकिन यहाँ john wick जैसा वेल ट्रेंड हिटमैन नहीं बल्कि एक कॉमन मैन ये असैसिनेशन करता है। सालों पहले अपने साथ हुए एक सैड इंसिडेंट का बदला लेने के लिए ये कॉमन मैन हथियार उठाता है। दोस्तों स्टोरी वाइज ये फिल्म john wick से थोड़ा सिमिलर नजर आती है क्योंकि इसमें भी असैसिनेशन और रिवेंज फैक्टर हमें देखने को मिलता है। john wick लेवल का एक्शन तो इसमें आपको नहीं मिलेगा क्योंकि स्टोरी एक कॉमन मैन के अराउंड सेंटर्ड है। बहुत सारे अवार्ड जीतने वाली ये क्रिटिकली अक्लेम्ड फिल्म आपको एक्शन के लिए नहीं बल्कि इंटेंस ड्रामा और एक थ्रिलर स्टोरी के लिए जरूर देखनी चाहिए। ये फिल्म अमेजॉन प्राइम पर इंग्लिश में अवेलेबल है। नंबर 9 पर है सेफ। ये 2012 में आई एक एक्शन क्राइम थ्रिलर फिल्म है जिसमें john wick की ही तरह बहुत बहुत सारा एक्शन आपको मिलने वाला है। दोस्तों अब जहां जेसन स्टैथम हो और वहां एक्शन ना हो ऐसा तो हो ही नहीं सकता है। इनकी मूवीज में स्टोरी पार्ट से भी कई गुना ज्यादा एक्शन होता है, इसीलिए एक्शन मूवी फैंस के ये फेवरेट हैं। दोस्तों इस फिल्म की स्टोरी में हम देखते हैं कि लीड कैरेक्टर अनइंटेंशनली एक यंग गर्ल को सेफ रखने की जिम्मेदारी अपने ऊपर ले लेता है। इसके बाद बड़े-बड़े क्राइम बॉस और माफियाज हाथ धोकर इसके पीछे पड़ जाते हैं और यहाँ से john wick जैसा ही वन मैन आर्मी वाला धमाकेदार एक्शन इस फिल्म में शुरू हो जाता है। एक्शन मूवी लवर्स को तो ये फिल्म जरूर ट्राई करनी चाहिए। अनऑफिशियल सोर्सेज पर यह फिल्म हिंदी में अवेलेबल है। नंबर 8 पर है रन ऑल नाइट। ये 2015 में आई एक धमाकेदार एक्शन थ्रिलर फिल्म है जिसमें एक मॉबस्टर और एक हिटमैन के बीच दिखाई गई दमदार फाइट आपको john wick फ्रेंचाइज की याद जरूर दिलाएगी। इस फिल्म के शानदार एक्शन सीक्वेंस, इसके कुछ सीन्स और इसकी स्टोरी इसे john wick से काफी सिमिलर बनाते हैं। लियाम नेसन स्टारर इस फिल्म में हम देखते हैं कि एक एक्स हिटमैन अपने सन को बचाने के लिए एक मॉबस्टर की गैंग से अकेला ही भिड़ जाता है। इसके बाद फिल्म में जो गन फाइट और चेस सीक्वेंसेस शुरू होती हैं वो एकदम होश उड़ाकर रख देती हैं। तो अनऑफिशियल सोर्सेज पर इंग्लिश में अवेलेबल ये एक्शन थ्रिलर फिल्म सभी john wick फैंस के लिए मस्ट वॉच है। नंबर 7 पर है ड्राइव। ये 2011 में आई एक क्राइम ड्रामा फिल्म है। इसके जैसी यूनिक स्टोरी और यूनिक एक्शन थीम वाली मूवीज बहुत ही रेयर और स्पेशल होती हैं। रायन गॉसलिंग जो फिल्म के लीड स्टार हैं उनको एक्शन अवतार में देखना आपके लिए कमाल का एक्सपीरियंस होने वाला है। फिल्म की थ्रिलिंग स्टोरी एक हॉलीवुड स्टंट ड्राइवर को फॉलो करती है। ये गेट अवे ड्राइवर अपने नेबर की हेल्प करने के चक्कर में एक बड़ी प्रॉब्लम में फंस जाता है। लाइफ में एक डेंजरस सिचुएशन आने के बाद john wick की तरह इस सिंपल से लगने वाले कैरेक्टर का एक बैड एस वर्जन निकल कर आता है जो फिल्म की स्टोरी को एक थ्रिलिंग टर्न दे देता है। शानदार action sequence, great visuals, amazing musical score और एक्सीलेंट परफॉर्मेंसेस से भरी ये फिल्म जियो सिनेमा पर आप फ्री में एंजॉय कर सकते हैं।
नंबर छह पर है पोलर। 2019 में आई नेटफ्लिक्स की ये action thriller film John Wick से बहुत ज्यादा सिमिलर है। इस फिल्म की स्टोरी, इसकी थीम और स्पेशली इसका लीड कैरेक्टर, ये सब फैक्टर्स मिलकर इसे John Wick फिल्म के काफी करीब ले आते हैं। फिल्म के एक्शन स्टाइल से और इसके विजुअल्स में यूज्ड कलर्स की वजह से भी John Wick फ्रेंचाइज की शेडो इसमें दिखाई देती है। मैड मिकलसन स्टारर ये फिल्म एजिंग हिटमैन की स्टोरी दिखाती है, जिसे उसके रिटायरमेंट से पहले ही एक बार फिर से फील्ड में उतरना पड़ता है और जब फिल्म का लीड कैरेक्टर फील्ड में वापस आता है तो John Wick की तरह तबाही मचा देता है। अब ये तबाही देखने के लिए नेटफ्लिक्स पर इंग्लिश में अवेलेबल ये थ्रिलर फिल्म आपको देखनी होगी। नेटफ्लिक्स पर इसके हिंदी सबटाइटल्स भी आपको मिल जाएंगे। नंबर पांच पर है पेपरमेंट। टेकन मूवी के क्रिएटर्स की तरफ से ये एक धमाकेदार एक्शन थ्रिलर फिल्म है जिसमें John Wick का फीमेल वर्जन आपको देखने को मिलेगा। द विलेनस के बाद फीमेल कैरेक्टर पर बेस्ड ये दूसरी सबसे बैड एस एक्शन फिल्म है जो John Wick से काफी सिमिलर नजर आती है। ग्रेट रिवेंज फैक्टर के साथ साथ होश उड़ा देने वाला एक्शन भी इस फिल्म में आपको मिलने वाला है। एक ट्रेजिक इंसिडेंट लीड कैरेक्टर की हैप्पी लाइफ को एक डार्क और अनवांटेड ड्रीम की तरह हॉरिफिक और सैड बना देता है। ये ट्रेजेडी फिल्म की लीड कैरेक्टर को एक कॉमन वुमन से लेडी John Wick में बदल देती है और फिर जो रिवेंज जर्नी जो एक्शन फिल्म में शुरू होता है वो आप कभी भूल नहीं पाओगे। इसीलिए दोस्तों John Wick मूवी लवर्स के लिए फिल्म मस्ट वॉच है। तो अमेजॉन प्राइम पर इंग्लिश में अवेलेबल इस धमाकेदार फिल्म को आप एक बार जरूर ट्राई कीजिए। नंबर चार पर है the night comes for us. ये 2018 में आई एक इंडोनेशियन एक्शन थ्रिलर फिल्म है और हर एक एक्शन मूवी फैन की ये फेवरेट फिल्म है। ये फैन फेवरेट एक्शन फिल्म ताबड़तोड़ एक्शन के मामले में तो John Wick से सिमिलर है और John Wick लेवल का ग्रेट एक्शन इस फिल्म में भी दिखाया गया है। फिल्म का लीड कैरेक्टर एक यंग गर्ल को बचाने के चक्कर में अपने पास्ट को पीछे छोड़कर आगे बढ़ने की कोशिश करता है, लेकिन उसका पास्ट और उससे रिलेटेड कुछ लोग उसे वायलेंट एक्शन अवतार लेने पर मजबूर कर देते हैं। इसके बाद ये अकेला इंसान जो तबाही स्क्रीन पर मचाता है वो होश उड़ा देने वाला नज़ारा एकदम edge of the seat experience आपको देने वाला है। तो दोस्तों नेटफ्लिक्स पर अवेलेबल ये फिल्म आप जरूर ट्राई कीजिए। ये फिल्म इंडोनेशियन लैंग्वेज में नेटफ्लिक्स पर अवेलेबल है और इसके इंग्लिश सबटाइटल भी वहां आपको मिल जाएंगे। नंबर तीन पर है आई सॉ द डेविल. ये होश उड़ा देने वाली कोरियन एक्शन थ्रिलर फिल्म कितनी शानदार है ये बात हर एक कोरियन मूवी फैन को बहुत अच्छे से पता है। कोरियन सिनेमा की सबसे बेहतरीन एक्शन मूवीज में इस मूवी का नाम सबसे टॉप पर आता है। साइको किलर पर बेस्ड ये फिल्म सिर्फ और सिर्फ अपने लाजवाब एक्शन और थ्रिल की वजह से John Wick के थोड़ा करीब आ जाती है। एक सीक्रेट एजेंट बहुत ही स्ट्रेंज तरीके से एक साइकोलॉजिकल किलर से अपना बदला लेता है, लेकिन ये साइको किलर भी कहीं कम नहीं है। ये भी हर कदम पर इस एजेंट को चैलेंज करता है। अब इन दो लोगों के बीच जो इंटेंस फाइट शुरू होती है उसको यहाँ वर्ड्स में एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता है। तो आप इस अमेजिंग कोरियन फिल्म को देखिए और इन दो लोगों के बीच इस धमाकेदार फाइट को एक्सपीरियंस कीजिए। दोस्तों ये फिल्म अनऑफिशियल सोर्सेज पर इंग्लिश में अवेलेबल है।
नंबर दो पर है रॉथ ऑफ मैन। ये 2021 में आई एक एक्शन हाइस्ट थ्रिलर फिल्म है और नोबडी के बाद 2021 की अब तक की सबसे बेस्ट एक्शन फिल्म इसे कहा जा सकता है। जेसन स्टैथम स्टारर इस अमेजिंग फिल्म का कॉम्बैट एक्शन और रिवेंज की डिजायर से भरी इसकी स्टोरी इसे john wick स्टाइल टच दे देते हैं। एक mysterious man H cash truck company join करता है और उसके इस कंपनी को ज्वाइन करने के पीछे एक गहरा राज छिपा होता है। जब धीरे धीरे इस लीड कैरेक्टर की एबिलिटीज लोगों के सामने आने लगती है, तब इसके को वर्कर्स एकदम दंग रह जाते हैं। दोस्तों, john wick की ही तरह जब एच का बैड एस कैरेक्टर आपके सामने आएगा तो आप भी दंग रह जाओगे। तो इसीलिए action king Jason Statham starrer ये अमेजिंग फिल्म आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करनी चाहिए। ये फिल्म अनऑफिशियल हिंदी डबिंग के साथ अनऑफिशियल सोर्सेज पर अवेलेबल है। नंबर एक पर है टेकन फिल्म सीरीज। तीन शानदार एक्शन पैक्ड मूवीज वाली ये सीरीज हमेशा से ही john wick फैंस की फर्स्ट चॉइस रही है। नोबडी, जिसे हमने इस वीडियो के फर्स्ट पार्ट में इंक्लूड किया था, उस फिल्म के बाद टेकन john wick के सबसे ज्यादा सिमिलर है। लियाम नेसन स्टारर इस ग्रेट फिल्म में धमाकेदार एक्शन के साथ साथ एक शानदार स्टोरी और पावरफुल लीड कैरेक्टर भी आपको मिलने वाला है। एक सीआईए एजेंट अपनी डॉटर को बचाने के लिए उस हद तक चला जाता है जितना उसका एनिमी कभी इमेजिन भी नहीं कर पाता। अगर आप सच में john wick universe में वापस जाना चाहते हैं दोस्तों, तो टेकन फ्रेंचाइज की तीनों फिल्म्स बिना देरी किए आपको देख लेनी चाहिए। john wick के बाद एक्शन के मामले में ये फ्रेंचाइज आपकी सबसे फेवरेट बन जाएगी। इस सीरीज की तीनों फिल्म्स अनऑफिशियल सोर्सेज पर इंग्लिश में अवेलेबल है। तो दोस्तों, आज का ये वीडियो हम यहीं समाप्त करते हैं। स्क्रीन पर इस वीडियो का फर्स्ट पार्ट अभी सजेस्ट हो रहा है, उसे आप अभी जाकर देखिए क्योंकि ten excellent John Wick style movies उसमें आपको मिलने वाली है। अगर आप एक ट्रू मूवी फैन हैं तो मूवीज और Web Series की सबसे बेस्ट चॉइसेस के लिए द Choice Box को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।